नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल khushhal zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक खास टॉपिक के बारे में और आज की इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे जीभ वाले इंसान होते हैं भाग्यवान और अगर आपकी भी ऐसी जीभ है तो आप हो जाइए खुश क्योंकि आप भी हैं उनमें से एक। और हाँ, अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जाकर पहले सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो समुद्र शास्त्र में लोगों की आँख, नाक, कान आदि देखकर उनके स्वभाव के बारे में कई चीज़ें बताई जाती हैं और वैसे ही लोगों की जीभ देखकर भी उनके स्वभाव के बारे में जाना जा सकता है। और समुद्र शास्त्र में कहा जाता है कि लाल रंग और पतली जीभ भाग्यवान लोगों की होती है और जिसके नाक को जीभ छू ले वह व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होता है। वहीं जिसकी जीभ काली आभा होती है या आभे रंग की होती है या खुरदुरी या जीभ पर मैल जमा रहती है तो ऐसे व्यक्ति क्रमशः दुर्भाग्यशाली, भाग्यहीन तथा पाप कर्म में लिप्त रहते हैं और उनकी ये प्रवृत्ति होती है। और मोटी और चौड़ी जीभ भी भाग्यहीनता की निशानी है। और इसी तरह जिस व्यक्ति के कान बड़े आकार के होते हैं वह बुद्धिमान, धनवान तथा बड़े व्यापारी, उद्योगपति आदि होते हैं। तो एक बार मैं आपको शॉर्ट में समझा देती हूँ। तो जिस व्यक्ति की जीभ लाल रंग की या फिर पतली होती है वो व्यक्ति सौभाग्यशाली होता है और धनवान होता है। और जिस व्यक्ति की जीभ खुरदरी होती है या फिर काले रंग की होती है या फिर मोटी या चौड़ी होती है, वे व्यक्ति दुर्भाग्यशाली होते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, जाने से पहले मैं आपसे एक और बात बता दूँ कि अगर आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगी तो प्लीज़ आप बेझिझक कमेंट करिए कमेंट बॉक्स में। मैं आपके सारे कमेंट्स को पढ़ती हूँ और मैं आपके कमेंट्स के रिप्लाई रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगी। और साथ ही साथ अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगी तो आप बताइएगा, मैं उस टॉपिक पर वीडियो आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखें।